गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि एल्डर पेई के ऊपर उन्हीं का एक सीनियर डिसाइपल अटैक कर देता है, पर यह देखते ही वहाँ एल्डर पेई उस डिसाइपल की जान ले लेती है। अब यह देख वहाँ Luo Zheng भी चौंक जाता है, जिसके बाद एल्डर पेई को वहाँ एक आवाज आने लगती है कि अपने पेई फैमिली के लिए यहाँ के सभी लोगों की जान ले लो। अब आगे जहाँ हम इस एपिसोड की शुरुआत में एल्डर पेई जैंग पर अटैक पर अटैक करना स्टार्ट कर देती है, पर यह देख जैंग को वहाँ कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता है कि एल्डर पेई मुझ पर क्यों अटैक कर रही है। पर फिर भी जैंग उनके हर एक अटैक को डॉज करते हुए उनसे वहाँ पूछता है कि एल्डर पेई आप मुझ पर अटैक क्यों कर रही हैं, जिस पर एल्डर पेई कहती है यह सब मैं अपने पेई फैमिली के लिए कर रही हूँ। जिसके बाद एल्डर पेई फिर से वहाँ जैंग पर अटैक करने के लिए तैयार हो जाती है। अब यह देख जैंग भी वहाँ अपनी नाइफ को बाहर निकाल एल्डर पेई के हर एक स्वॉर्ड अटैक को वहाँ डॉज करने लगता है, पर तभी इतने में ही वहाँ एल्डर पेई जैंग को थोड़ा घायल कर देती है। पर तभी अब जैंग उनसे कहता है कि एल्डर पेई मैं Luo Zheng हूँ, आप भला मुझे क्यों मारना चाहती हैं? पर तभी इतने में ही वहाँ एल्डर पेई अपने पास से एक नाइफ को बाहर निकाल सीधा जैंग पर अटैक करने को करती तो है, पर फिर वो उस नाइफ को सीधा खुद को ही भोग लेती है। अब यह देख जैंग वहाँ पूरी तरह से हैरान हो जाता है कि आपने ऐसा क्यों किया, जिस पर एल्डर पेई वहाँ कहती है कि जब से हम लोग इस किलिंग फॉर्मेशन के अंदर आए हैं तब से मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि कोई मुझे यहाँ जान से मारना चाहता है, इसलिए ऊपर से मैं जब से यहाँ आई हूँ तब से मैंने इस फॉर्मेशन के अंदर यह भी देखा कि जो भी कोई पर्सन यहाँ किसी को भी जान से मारने के बारे में सोचता है वो लास्ट में खुद का ही कंट्रोल खो देता है। अब इतना बोलते ही एल्डर पेई वहाँ फिर से खुद को चाकू भोंकने को करती है, पर तभी जैंग उन्हें वहाँ ऐसा करने से रोकते हुए कहता है आपको खुद की जान लेने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ इसका कोई ना कोई रास्ता जरूर होगा। अब यह सुनकर वहाँ एल्डर पेई कहती है क्या तुमने नहीं देखा था कि एल्डर हुआन के साथ यहाँ क्या हुआ था? वो भी खुद का कंट्रोल खोने की वजह से ही मारे गए थे, इसलिए मुझे भी डर है कि कहीं मैं भी अपना कंट्रोल ना खो दूं और तुम्हें जान से मारने की फिर से कोशिश ना करने लगूं, और मुझे लगता है कि तुम्हें यहाँ से जल्दी से जल्दी निकल जाना चाहिए जब तक मैं होश में हूँ। पर तभी अचानक से ही उस जगह पर वहाँ सुनामी आ जाती है और यहाँ से बाहर जाने का रास्ता भी अब धीरे धीरे बंद होने लगता है। पर फिर भी जैंग वहाँ एल्डर पेई को अपनी गोद में उठा वहाँ कहता है कि यहाँ की फॉर्मेशन अगर किसी तरह से हमारे माइंड को कंट्रोल कर रही है तो मैं किसी भी हालत में आपको यहाँ अकेला नहीं छोड़ सकता हूँ। तभी अब Luo Zheng एल्डर पेई को लिए इस जगह से बाहर आ जाता है, पर तभी उस जगह पर भी बहुत सारा पानी आने लगता है, जिसके बाद हम वहाँ देखते हैं कि उस जगह का ही बना एक स्टोन फॉर्मेशन जैंग और एल्डर पेई को वहाँ से ले ऊपर उड़ जाता है, जिस कारण जैंग और एल्डर पेई यहाँ बच जाते हैं। तभी अब जैंग वहाँ कहता है, क्या अब यहाँ का किलिंग फॉर्मेशन बंद हो चुका है? जिस पर इमॉर्टल मैंशन से आवाज आती है कि नहीं अभी, पर इस जगह पर अब पानी भर चुका है, इसलिए मुझे अब तुम लोगों को किसी दूसरी जगह पर लेकर जाना होगा जहाँ तुम लोग इस खेल को जारी रख सको। अब यह सुनकर Luo Zheng वहाँ कहता है कि मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ, जिस पर इमॉर्टल मैंशन कहता है कि क्या पूछना चाहते हो तुम। तभी अब जैंग वहाँ कहता है कि मैं यह जानता हूँ किसी इमॉर्टल ने इस इमॉर्टल मैंशन को यहाँ इसलिए नहीं छोड़ा था कि यह मैंशन लास्ट में किसी ऐसे पर्सन के पास चला जाए जो सिर्फ इसे पाने के लिए अपने ही लोगों को यहाँ जान से मार दे। अब यह सुनकर वो इमॉर्टल मैंशन कहता है कि दूसरों को मारने की इच्छा तुम्हारी खुद की है, मेरी नहीं, और मेरा काम बस इस ट्रायल को पूरा करना है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं। जिसके बाद जैंग और एल्डर पेई वहाँ से गायब हो एक नई सी जगह पर आ जाते हैं और उस जगह को देखने लगते हैं। पर तभी इतने में ही वहाँ एल्डर यू आ जाते हैं और हंसते हुए उन लोगों से कहते हैं कि मुझे उम्मीद भी नहीं थी कि तुम दोनों इस किलिंग फॉर्मेशन से बचकर यहाँ आ सकते हो। ऊपर से मैं एल्डर हुआन को कुछ ज्यादा ही पावरफुल मानता था कि वो तो इस किलिंग फॉर्मेशन को पार कर ही लेंगे। अब यह सुन जैंग वहाँ कहता है कि मुझे यकीन नहीं हो रहा कि तुम अभी तक जिंदा हो। अब यह सुनकर एल्डर यू वहाँ कहते हैं कि जब तुम दोनों एक दूसरे से फाइट कर रहे थे तब मैं उस जगह से तुम दोनों से छुप कर यहाँ आ गया। अब यह सुनकर एल्डर पेई कहती है, इसका मतलब एल्डर हुआन ने तुम्हारी वजह से वहाँ खुद का कंट्रोल खो दिया था, ना कि उस किलिंग फॉर्मेशन की वजह से। तभी अब वहाँ जैंग भी गुस्साते हुए कहता है कि वहाँ का किलिंग फॉर्मेशन किसी के भी माइंड को कंट्रोल नहीं कर रहा था, पर एल्डर यू आप ऐसा क्यों कर रहे थे? तभी अब एल्डर यू वहाँ हंसते हुए कहते हैं कि भले ही अब तुम लोगों को इस बारे में पता चल गया है, पर अब तुम दोनों के लिए काफी देर हो चुकी है, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग से ही ऐसा करने का प्लान कर लिया था ताकि मैं तुम तीनों को एक दूसरे से लड़ा जान से मरवा सकूं और फिर तो मैं खुद ही इस इमॉर्टल मैंशन का मालिक बन जाता। जिसके बाद वहाँ एल्डर यू इमॉर्टल मैंशन के अंदर से लिए गए एक स्वॉर्ड को बाहर निकाल उन लोगों से फाइट करने के लिए तैयार हो जाते हैं और कहते हैं कि तुम दोनों में से एक तो पहले से ही घायल है और दूसरा बस हाफ मिनट स्टेज पर है, इसलिए मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता कि तुम दोनों यहाँ मिलकर भी मुझे हरा सकते हो। अब यह सुनकर जैंग वहाँ उससे कहता है, मुझे नहीं पता था तुम्हारी सोच इतनी घटिया होगी। तभी अब वहाँ वो इमॉर्टल मैंशन उन लोगों से कहता है कि तुम लोग अपना टाइम वेस्ट करने से पहले यहाँ एक बार चारों तरफ देख लो, और अगर तुम लोग इस जगह पर हमेशा के लिए कैद नहीं होना चाहते हो तो तुम्हें यहाँ एक दूसरे से फाइट कर जल्दी से यहाँ एक नतीजे पर पहुँचना होगा।
अब यह सुनकर Zheng और एल्डर पेई वहाँ चारों तरफ देखने लगते हैं। तभी उन्हें वहाँ पता चलता है कि इन लोगों का टाइम धीरे धीरे खत्म होते जा रहा है और यहाँ की सारी की सारी चीजें जमती जा रही हैं। अब यह देखते ही एल्डर यू वहाँ Zheng से फाइट करने को चले जाते हैं। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.